योगी जी का बहुत अच्छा फैसला और मैं एक बात पूछना चाहते हूं इंदुस्तान के मोलानाओं को क्या इनका खुदा क्या इनका पैगंबर भगवा पगड़ी पहनते थे जो ये मोदी जी के लिए प्रैसर करते हैं योगी जी पर दबाव डालते हैं कि ये जालीदार टोपी पहने आखिर क्यों जालीदार टोपी पहने क्यों यहें благ का शाली नी चाहिए और में लकाने के लिए तेयार है चाहे वो आजम खान है या ओबेसी है या फिर गुलाम नभी आजाद है ये तिलक लगाने के लिए तैयार है ये हमारे मंदिर में आरती करने के लिए तैयार है क्या अगर ये हमारी मंदिर में आरती करने के लिए तैयार है तिलक लगाने के लिए आ रही हूँ बताओ लेकिन बार बार ये प्रोप गंडा करना कभी प्रधान मंत्री को टोपी पहनाएंगे जालिदार कभी मुख्य मंत्री को टोपी पहनाएंगे जालिदार ये अच्छा नहीं है ये गलत बात है और इस तरह की मांसिक्ता को बदल ले इंदुस्तान है पाकिस्तान नहीं है देखे राम मंदिर जल्दी बनने जा रहा है और दूसरी बात यह दो हजार उन्नीस में विपक्ष में कोई चेरा नहीं है लकड़ भगे इंदुस्तान में इकठे जरूर हुए यह लकड़ भगे केवल और केवल इसलिए कि राम मंदिर का विरोध कर सके इनमें परदान मंत्री बनने की किसी में कोई इच्छा नहीं है ना ही यह परदान मंत्री बनने लायक है विपक्ष में केवल केवल राम मंदिर का विरोध करने के लिए यह लकड़ भगे इकठे वे नमबर कभी जिंदगी में नहीं पड़ पाएगा राउल गांदी को बलकि सला देती हूँ सोनिया गांदी को सला देती हूँ जल्दी से जल्दी क्योंकि ये युवार नहीं रहे अब राउल गांदी इनकी जल्दी से जल्दी शादी की जाए और अपनी ग्रस्ती बसा करके उ परदान मंत्री जिंदगी में नहीं बन पाएंगे राउल गान।